पिस्ता बादम कुकिस बनाने के लिए छन्नी में मैदा और बेकिंग सोडा डाल कर इसे एक बॉल में अच्छे से चान ले अब मिक्षर जार ले उसमें मक्षन और शक्कर का पावडर डाल कर इसे ग्राइन कर ले अब इसी जार में बादाम का एसंस डाले और इसे मैदा वाले बोल में डाल दे अब इसमें दूद मिलाते हुए इसका आटा गुंत ले आटा गुंत जाने पर इसे प्लास्टिक से अच्छे से कवर कर ले और आधे घंटे तक रेफ्रिज रेटर में आराम दे अब आटे को रोल करने के लिए बटर पेपर को प्लाटफॉम पे फैलाए और ओवन ट्रे पर भी बटर पेपर को रखे अगर बटर पेपर ना हो तो ओवन ट्रे को मख़न से ग्रीस कर ले अब आटे का आधा हिस्सा लेकर इसे बेल ले और कटर की साहिता से अपने मन पसंद आकार दे कुकीज की एक साइट को ड्राइफ रूट्स में रोल कर ले तब तक ओवन को 180 डिग्री में 10 मिनट तक प्रीहिट करने रखे फिर कुकीज को ओवन में 180 डिग्री पे 10-15 मिनित तक या जब तक की वे सुनहरे रंके ना हो जाए इसे बेक करे हमारी कुकीज सव करने के लिए तयार है